डियर लर्नर्स, आप जानते हैं कि पृथ्वी सतह पर सूर्यताप के असमान वितरण के कारण तापजन्य असमानताएँ उत्पन्न होती है, अर्थात किन्हीं स्थानों पर तापमान अधिक होता है और किन्हीं स्थानों पर तापमान कम होता है। ये तापजन्य असमानताएँ वायुदाबजन्य विषमताओं को जन्म देती है, क्योंकि तापमान और वायुदाब के बीच विलोम संबंध होता है। तापमान अधिक होने पर वायुदाब कम तथा तापमान कम होने पर वायुदाब अधिक होता है। दाब में यह अंतर, जिसे हम दाब प्रवणता, Pressure Gradient या दाब का ढाल कहते हैं, दाब प्रवणता बल उत्पन्न करता है। इस बल से वायु में गति उत्पन्न होती है। दाब प्रवणता बल के कारण ही वायु उच्च वायुदाब से न्यून वायुदाब की तरफ प्रवाहित होती है। वायु का तीव्र प्रवाह तब उत्पन्न होता है जब दाब प्रवणता बल अधिक होता है, यानी जब समदाब रेखाएँ पास-पास में होती है। और वायु का मंद प्रवाह तब उत्पन्न होता है जब दाब प्रवणता बल कमजोर होता है, यानी जब समदाब रेखाएँ दूर-दूर होती है। अन्य बलों के अभाव में वायु का प्रवाह समदाब रेखाओं के समकोण पर होता है। आइए इन्हीं तथ्यों को अब हम चित्र की सहायता से समझते हैं। आप इस चित्र में देखिएगा, दो स्थान हैं ए और बी। ए स्थान का वायुदाब 1020 मिलीबार और बी स्थान का वायुदाब 1010 मिलीबार है। यानी ए स्थान जो है वहाँ का वायुदाब उच्च यानी हाई है और जो बी स्थान है वहाँ का वायुदाब ए स्थान की तुलना में न्यून है, अर्थात लो है। इन दोनों ही स्थानों के ऊपर उच्च और न्यून वायुदाब को मैंने एच और एल शब्द से दिखाया है। अब आप देख सकते हैं कि इन दोनों स्थानों के बीच वायुदाब का अंतर 10 मिलीबार का है और ए और बी स्थान के बीच जो दूरी है धरातल पर वो 100 किलोमीटर की है। तो दाब प्रवणता हुई 0.1 मिलीबार प्रति किलोमीटर। आप देखिएगा कि जो 0.1 मिलीबार की दाब प्रवणता हमें प्राप्त हुई है वह हमें जो वायुदाब का अंतर है 10 मिलीबार का, उसमें 100 किलोमीटर का भाग देने पर प्राप्त हुई है। क्योंकि दाब प्रवणता 0.1 मिलीबार काफ़ी कम है, तो आप देखिएगा कि जो समदाब रेखाएँ हैं ए और बी स्थानों के बीच की, उनके बीच काफ़ी अधिक दूरी है और इस अधिक दूरी के कारण स्थान ए यानी जो कि उच्च वायुदाब वाला है और स्थान बी जो कि न्यून वायुदाब वाला है, उसके बीच में हवा की गति भी मंद है, जिसे आप इस वीडियो में आसानी से देख सकते हैं। डियर लर्नर्स, इस उदाहरण में देखिएगा कि ए स्थान का वायुदाब 1020 मिलीबार है तो बी स्थान का जो वायुदाब है वो 980 मिलीबार है।
अब इन दोनों स्थानों के बीच जो वायुदाब का अंतर है वो 40 मिलीबार का है और इन दो स्थानों के बीच की दूरी धरातल पर 100 किलोमीटर है। यदि इस 40 मिलीबार में हम 100 किलोमीटर का भाग देंगे तो हम पाते हैं कि दाब प्रवणता प्रति एक किलोमीटर पर 0.4 मिलीबार है, जो हमारे पिछले उदाहरण से लगभग चार गुना अधिक है। आप ये जानते हैं कि जब दाब प्रवणता अधिक होती है तो वायु की गति भी तीव्र हो जाती है और उन स्थानों के बीच, जिन स्थानों के बीच दाब की प्रवणता अधिक है, वहाँ समदाब रेखाओं के बीच की जो क्षैतिजीय दूरी होती है वो भी कम होती है, अर्थात समदाब रेखाएं पास-पास में होती है। जब दाब प्रवणता अधिक होती है तो वायु की गति तीव्र हो जाती है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। डियर लर्नर्स, ध्यान रखिएगा, वायु की गति को उत्पन्न करने वाला एकमात्र बल दाब प्रवणता बल है, जिसे हम अंग्रेजी में प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स कहते हैं।